आपका नाम है डॉक्टर नीलू चोहान आप कोटा विश्विध्याले में असुसिट प्रोफेसर के पत्पेकारी रहें आज हमारे यहां पर ईजे गस्ट लेक्षर और एक्सपर्ट लेक्चर आपने हमारे कान्फेर पार्टिसिपट के आक ऑoni के हैं उस पे जोड डालते हुए अपना जो व्याक्या ने वो हिंदी में दिया और सबसे पहले में बात ही आप से कहना चाहूंगे कि ये उच्छे तक्निकी के जो शेत्र है उसमें जो टामनोलोजी है जो शब्दावली है उसका बड़ा अभाव है मतलब मैंने अपना लेक्चर प् इसको बनाने के लिए क्योंकि तक्निकी शब्दों का अर्थ इवन में को तक्निकी शब्दावली आयो की विबसाइट पे भी नहीं मिला तो कुछ सब्दों मुझे डिक्सिनरी से डेखने पड़े है तो ये काफी अच्छा अनभव लगा और मुझे लगता है कि ये वक्त क बेगरवाती हूं तो मैंने ये पाया कि जो स्टूडेंस हैं जब वो एंटर होते हैं मैसे क्लास में तो मतलब उनका जो डर सबसे पहला जो डर होता है वो भाश्या का रहता है कि मैडम हम हिंदी मीडियम से हैं और हम इंग्लिश में जो है वो कैसे पढ़ाई करेंगे कि इं अगर आपनी मातर भाशा को बढ़ावा देंगे जैसे कि चाइनीज लोग कर रहे हैं वो कितनी कठी इंकलिस्ट भाशा है उनकी मेंडिटिरियन लेकिन वो चाइनीज में ही अपना सनवाद और अपना पढ़ाई पढ़ाई करते हैं वो भी इंग्लिश में चापते हैं अगर हम अपना जो मीडिया में उसको चेंज नहीं करके अपना जो ज्यान है वो उसको हम ट्रांसफर करें हम लोग अपनी विज्ञान को हिंदी में लेकर किया है तैंक्यू मैम आपके से में थोड़ा सा अनुभाव जानना चाहूंगा कि इस ताइप की जो कॉन्फरेंस स्पेसिफिक विश्विद्या लेने जुकी है और यहां पे जो शब्दावली आया होगी उन्होंने भी हमारा बहुत अच्छा सपोर्ट किया है उसके बारे मेरे मे यहां पर आज लर्नेरी आया है वैसे मैंने तो एक्सपोर्ट लेक्चर दिया लेकिन मैं अपने आपको यहां पर लर्नर समझ कर की आया हूं क्योंकि मैंने भी बहुत कुछ सीखा है यहां जब प्रेजंटेशन में बना रही थी हिंदी में तो आई लर्न अलाट दिरिंग प्रेजंटेशन सो इस तरह की कॉंफरेंसिस होने ही चाहिए और यह होएंगी तभी हमें अपनी कमिया और उनको सुधाने का मौका मिलेगा जो कि एक बहुत अच्छा अनुब है थैंक य। थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच मैम और बिल्कुल हम इस टाइब की कॉंफरेंसिस आगे भी कराते रहेंगे और आपको एज एक्सपट लेक्चरियां बूलाते रहेंगे थैंक यू मैम थैंक यू